प्रदेश सरकार के निर्णय की खिलाफत करते हुए विश्व हिंदू परिषद जनवरी माह में मोर्चा खोलने वाला है। मध्य प्रदेश के साथ देश के कई राज्यों में प्रदेश सरकारों की नीतियों के खिलाफ ज्ञापन और प्रदर्शन के माध्यम से विहिप अपना विरोध जाहिर करेगा। बुधवार की विहिप के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे इंदौर में पत्रकारों से रूबरू हुए। उन्होंने सीएए सहित कई मुद्दों पर चर्चा की। परांडे ने कहा कि मुस्लिम देशों में रह रहे अल्पसंख्यक हिंदू शरणार्थियों को नागरिकता दिलाने के लिए विहिप पूर्ण प्रयास करेगा। परांडे ने आरोप लगाया है कि मध्य प्रदेश में कोर्ट के आदेश की अवहेलना करके राज्य सरकार हिंदू मंदिरों की जमीन को अधिग्रहित करके आवंटित कर रही है, जिसके विरोध में विश्व हिंदू परिषद फिर कोर्ट का दरवाजा खटखटाएगी। वहीं प्रदेश में मौलवी और पादरियों को सरकारी खजाने से दी जाने वाली पगार का भी विरोध किया जाएगा। जेएनयू में हाल ही में हुई घटना में एबीवीपी छात्रों के शामिल होने की बात पर सफाई देते हुए परांडे ने कहा कि कुछ लोगों ने जेएनयू के सर्वर रूम पर हमला किया था ताकि छात्रों की परीक्षा ना हो सके और वहां नया एडमिशन ना हो सके। बाहर के तत्व यूनिवर्सिटी में आकर हिंसा कर रहे हैं, इसे रोकने के लिए एबीवीपी के छात्र वहां गए होंगे। यदि किसी दल को प्रदर्शन करना है तो लोकतांत्रिक तरीके से करना चाहिए, विद्यार्थियों को भड़काना अच्छी बात नहीं है। परांडे के मुताबिक एबीवीपी के कार्यकर्ताओं को टारगेट किया जा रहा है। विद्यार्थियों को सतर्क रहने की बात कहते हुए परांडे ने कहा कि देश हित के मुद्दे से भटकाने वाले संगठनों को सबसे पहले देश हित की बात सोचनी चाहिए।
तीन मुद्दे मुख्य हैं। एक तो सीएए के बारे में जो अपप्रचार सब जगह चल रहा है, वहाँ पर ये डिस्क्रिमिनेटरी है, मुस्लिम विरोधी ऐसा अपप्रचार चल रहा है। आज बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्लामिक देश होने के कारण से वहाँ पर मुसलमान यह अल्पसंख्यक नहीं है। वहाँ का हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, ईसाई ही जो है वो अल्पसंख्यक है, उसी के ऊपर धार्मिक अत्याचार हो रहे हैं। जैसे कि चार दिन पहले नानकाना साहेब में पाकिस्तान में मुस्लिम मॉब ने गुरुद्वारे के ऊपर हमला किया, वहाँ के जो ग्रंथी है उनके बेटी का अपहरण हो गया। तो ये आए दिन अत्याचार की घटनाएं हो रही है, उससे परेशान होकर जो आए हैं भारत में शरण लेने के लिए, उनको केवल नागरिकता देने का विषय सीएए कर रहा है। एक हिंदू संगठन होने के नाते ये जो शरण आए हुए हिंदू हैं सारे, इनको नागरिकता मिले, इसलिए विश्व हिंदू परिषद पूर्ण प्रयास करेगा और जो अपप्रचार हो रहा है उसके लिए जागरण करेगा कि अपप्रचार गलत है। दूसरी बात है कि मुसलमानों ने रास्ते पे आकर बंगाल है, उत्तर प्रदेश है, कर्नाटक है, गुजरात है, बहुत बड़े प्रमाण में राष्ट्रीय संपत्ति का नुकसान किया है, हिंसात्मक आंदोलन किया है। तो मुझे लगता है कि जो राजनीतिक दल और जो मुस्लिम तत्व और साम्यवादी तत्व ये आंदोलन कर रहे हैं, ये समाज विघातक हैं।
हिंसा को प्रोत्साहन जो भी राजनीतिक दल दे रहा है ऐसे आंदोलनों को, वो गलत है और इनकी एक ओछी स्वार्थी राजनीति है जिसमें वो राष्ट्रहित के विरुद्ध जा रहे हैं। दूसरा विषय हमारा है कि आंध्र प्रदेश में राज्य सरकार हिंदू मंदिरों की जमीन अधिग्रहित करके आवंटित कर रही है, इसके विरुद्ध हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन है, तो गैर कानूनी काम वहाँ की सरकार कर रही है। वहाँ के मौलवियों को और पादरियों को करदाताओं के पैसे से वो पाँच हजार रुपया दस हजार रुपया पगार देने वाले मासिक, यानी कन्वर्जन का काम, धर्मांतरण का काम ईसाई पादरी कर रहा है, उसी को हिंदू ने वापस पगार के लिए पैसा देना, ऐसा यह हास्यास्पद विषय बन रहा है। मंदिरों के पुजारी को यदि पगार देना है तो मंदिर परिषद के पैसे से देंगे, ईसाई मुसलमानों को देना है तो सरकारी खजाने से देंगे। यह अस्वीकार्य है। ऐसे अनेक निर्णय जो वो ले रहे हैं, हम कोर्ट में भी इसके विरुद्ध जाएंगे और देश के हर जिले में जनवरी में एक ज्ञापन और प्रदर्शन का बहुत विराट कार्यक्रम होने वाला है और आंध्र प्रदेश में भी एक बहुत बड़ा आंदोलन हम इसके विरुद्ध खड़े करेंगे। मध्य प्रदेश में प्रत्यक्ष बहुत सारी हिंदू विरोधी घटनाएं हो रही है। रतलाम मंदसौर के क्षेत्र में लगभग ये वर्ष भर में आठ दस हिंदू कार्यकर्ताओं की हत्या हो चुकी है, उनके विरुद्ध कोई भी दोषी को पकड़ा नहीं गया है, कोई भी एक्शन नहीं हुई है। महाराष्ट्र के साथ जो सीमा है मध्य प्रदेश की, उसमें से तस्करी, गौ तस्करी का प्रमाण बहुत बढ़ गया, आए दिन घटनाएं हो रही है, उसको रोकने के लिए मध्य प्रदेश सरकार कुछ कर नहीं रही है। और तीसरी बात है, झाबुआ में 40 से अधिक अवैध ईसाई प्रार्थना स्थलों की सूची कलेक्टर और पुलिस प्रशासन को हमने दी, मगर वो असंवैधानिक तरीके से ये जो चल रहा है, गैरकानूनी तरीके से प्रलोभन देकर, डर दिखाकर भोले भाले हिंदुओं को धर्मांतरित करने का जो षड्यंत्र चल रहा है, उसके विरुद्ध सरकार और पुलिस प्रशासन कोई भी गति यानी रोक टोक नहीं लगा रही है। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ की भी राज्य सरकार अहिंदू जो लोगों की गतिविधियां हैं, हिंदू विरोधी जो गतिविधियां हैं, उसको रोकने में बिल्कुल अक्षम सिद्ध हुई है। मैं मध्य प्रदेश सरकार को भी आगाह करता हूं कि उन्होंने हिंदू विरोधी गतियों को प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए, उसको संरक्षण नहीं देना चाहिए, उसके विरुद्ध कार्रवाई करनी चाहिए, अन्यथा विश्व हिंदू परिषद को भी यहाँ पर बड़ा आंदोलन खड़ा करना पड़ेगा।
मोहन भागवत इंदौर में है।